अध्याय तीन, तीसरी आंख को जगाना। भाग दो, प्रतीकों। जैसा कि आप ध्यान करते हैं, चिल्लाते हैं, सपने देखते हैं और तेजी से तीसरी आंख को जगाते हैं, छवियां लेंस के माध्यम से और आपकी तीसरी आंख में आ जाएंगी। कुछ तुरंत पहचानने योग्य होंगे और अर्थपूर्ण हो सकते हैं, जबकि अन्य को व्याख्या या अधिक ध्यान की आवश्यकता होगी। अपनी सहज प्रवृत्ति पर भरोसा करें कि ये प्रतीक आपके लिए क्या मायने रखते हैं या आप जैसा महसूस करते हैं आदि। जैसे ही आप जाते हैं, प्रतीकवाद पर ध्यान दें। प्रतीकों पर शोध करें और एक अच्छी किताब खरीदें या एक ऑनलाइन संस्करण का उपयोग करें। कोई भी स्टोर जो क्रिस्टल और चट्टानें बेचता है, आमतौर पर इस प्रकार की किताबें भी रखता है या वे आपको एक के लिए संदर्भित कर सकते हैं। सपने। स्वप्न कल्पना कुछ सबसे उत्तम दर्शन है और आमतौर पर प्रतीकवाद से समृद्ध है। सपनों के माध्यम से हम संचार, लोगों, ऊर्जा, प्राणियों, स्थानों और बहुत कुछ तक पहुंच प्राप्त करते हैं। सपनों का काम जागृत जीवन को प्रभावित करता है और इसी तरह तीसरी आंख से संबंधित जागृत जीवन में काम पारस्परिक रूप से सपने देखने को प्रभावित करता है। आवाज़। ध्वनि का उपयोग तीसरी आंख को जगाने का एक और तरीका है। पांच इंद्रियों में से एक का उपयोग करके हम फिर से छठी में टैप कर रहे हैं। इस आंख को खोलने के संबंध में ध्वनि का कुछ अलग तरीकों से उपयोग किया जा सकता है। नामजप अपने आप में एक अभ्यास है और यह केवल शोर मचाना नहीं है। यह एक उच्च उद्देश्य की सेवा करता है। ध्यान में जप आत्मा, मन और शरीर को संतुलित करता है। यह उपचारात्मक भी है। तीसरे नेत्र के प्रकाश में और उसे खोलने और जगाने के हमारे इरादे में जप का उपयोग नासिका क्षेत्र में हड्डियां बनाने, पीनियल ग्रंथि को स्पंदित करने और जगाने के लिए किया जा सकता है। बीज मंत्र या बीज मंत्र। बीज बीज मंत्र एक शब्दांश ध्वनि है जो चक्रों को बोलने, उनका जप करने और जैसा कि ऊपर कहा गया है, एक प्रतिध्वनि पैदा करके सक्रिय करता है। ओम या ओम, प्रणव ओम का, जिसे बीज शब्दांश कहा जाता है, ब्रह्मांड की एक मूल ध्वनि जिसमें अन्य सभी ध्वनियां होती है।
ध्वनि ओम, जिसे आपने सुना होगा क्योंकि यह सर्वोत्कृष्ट ध्वनि है जिसका उपयोग ध्यान में किया जाता है और कभी-कभी इसे योग अभ्यास में भी शामिल किया जाता है। ओम ध्वनि छठे चक्र के भीतर भी प्रतिध्वनित होती है और जागरूकता बढ़ाती है, तीसरी आंख को खोलने और जगाने में मदद करती है। उनका उपयोग चक्रों को शुद्ध और संतुलित करने और उस चक्र क्षेत्र की जरूरतों के प्रति जागरूकता लाने के लिए किया जाता है। इस उद्देश्य के लिए हम विशेष रूप से छठे चक्र को संतुलित करना चाहेंगे। Sound healing. ध्वनियों का उपयोग संतुलन और चंगा करने के लिए किया जा सकता है। तीसरी आंख के मामले में आप इस चक्र में शुद्धिकरण, दृष्टि को शुद्ध करना और ऊर्जा को बढ़ाना चाहेंगे। तीसरी आंख खोलने के लिए झंकार, गायन कटोरे, ट्यूनिंग कांटे और गाने का भी उपयोग किया जाता है। गुनगुना एक और तकनीक है। ध्वनि थो का उपयोग चक्र क्षेत्र में एक अनुनाद उत्पन्न करने के लिए भी किया जाता है, जब थोड़ा खुले मुंह के माध्यम से और जीभ और दांतों का उपयोग करके जप किया जाता है। यह पैर की अंगुली शब्द की तरह लगता है और कम लेकिन फिर भी प्राकृतिक आवाज में बोला जाता है। चक्र को सक्रिय करने के लिए बिनाउरल बीट्स भी अद्भुत तरीके हैं। वे विभिन्न उद्देश्यों के लिए उपचार और जागरूकता तकनीकों के लिए सामान्य रूप से भी उपयोग किए जाते हैं। छठे चक्र को सक्रिय करने के लिए बिनौरल बीट्स का उपयोग करने से बहुत विशिष्ट ध्वनि आवृत्तियों के साथ उच्च चेतना का आह्वान होगा। बाइनॉरल बीट का चयन करते समय, जिसे आप सीडी पर खरीद सकते हैं या केवल कुछ का उपयोग कर सकते हैं जो आप ऑनलाइन शोध करते हैं, आप आमतौर पर हर्ट्ज हर्ट्ज में बताई गई ध्वनि आवृत्ति के साथ बाइनॉरल बीट का उद्देश्य देखेंगे। एक अन्य रणनीति यह है कि आप अपने आप को एक अंधेरे या अर्ध अंधेरे स्थान पर बैठें और विभिन्न प्रकार के ताल वाद्य यंत्रों जैसे कि कटोरे, झंकार, त्रिकोण या कुछ और जो आपके पास हो सकता है या खुद को फैशन करने में सक्षम हो, और अपनी खुद की ध्वनि बनाएं जो महसूस हो अच्छा है और यह आपके साथ प्रतिध्वनित होता है। आप किसी भी समय ऐसा कर सकते हैं। यह आपको आराम करने और यहाँ सूचीबद्ध कुछ अन्य गतिविधियों और प्रथाओं को करने में सक्षम होने में भी मदद करता है, खासकर अगर वे पहली बार में थोड़ा अजीब महसूस करते हैं।
कैसे कहें कि तीसरी आंख खुली है? जब तीसरी आंख खुलती है तो कुछ कहते हैं कि यह एक क्रमिक जागृति है, लेकिन कई लोग कहते हैं कि यह सिर्फ तब हुआ जब कोई दहलीज टिपिंग पॉइंट था। कई लोगों का कहना है कि तीसरी आंख को जगाने की कोशिश करते समय उन्हें गर्मी महसूस हुई थी, साथ ही माथे पर त्वचा के लगभग एक इंच नीचे एक चिकोटी कंपन या धड़कन या स्पंदन हुआ था और यह वहीं से विकसित हुआ था। कुछ का कहना है कि यह सबसे खराब सिरदर्द या माइग्रेन के साथ है। यह तीसरी आंख को जगाने की प्रथाओं के बारे में भी कहा जा सकता है, लेकिन अनुभव और अभ्यास से यह आसान हो जाएगा। कुछ स्पष्टता और दृष्टि में परिवर्तन का अनुभव करते हैं। अन्य लोगों ने आंख के भीतर से खुली आंख और संस्थाओं को पार करते हुए देखने की सूचना दी है। कुछ अन्य लोगों ने ऐसे रंग और चित्र देखे हैं जिनके बारे में वे जानते थे कि यह उनकी पहली आंखों के कारण नहीं था। एक दिलचस्प और अक्सर बताया जाने वाला संकेत एक पॉपिंग या क्लिकिंग ध्वनि और एक अस्थिर सनसनी है जो जागृति अभ्यासों का अभ्यास करते समय किसी बिंदु पर होती है। व्यायाम में हालांकि समय लगता है और एक अनुशासित अभ्यास का हिस्सा बनने की ज़रूरत है, न कि केवल कभी-कभी एक आकस्मिक प्रयास। सबसे अधिक लाभकारी होने के लिए आप तुरंत काफी उन्नत अंतर्ज्ञानी और शायद अन्य मानसिक क्षमताओं, दृष्टि, श्रवण और भावना सहित का अनुभव कर सकते हैं। आप ऊर्जा प्राणियों और औरास को भी देख सकते हैं। ये कुछ सामान्य लक्षण हैं जो बताते हैं कि आपकी तीसरी आंख जागी हुई और खुली हुई है। तेनमो को जगाने की आम चुनौतियां। ऐसे कई लोग हैं जो इस मानसिक स्पष्टता, अंतर्ज्ञान और मानसिक शक्तियों की संभावना को प्राप्त करने के बारे में सोचेंगे, लेकिन वे नहीं जानते कि कैसे सहज महसूस करें या महसूस करें कि यह वास्तव में सफल हो सकता है। अक्सर समय के लोग न केवल अज्ञात बल्कि इस विचार से भी डर सकते हैं कि वास्तव में कुछ हो सकता है। तब उन्हें यह पता लगाना होगा कि क्या करना है। तीसरी आंख के जागरण के आसपास की तकनीक, दर्शन और अभ्यास क्या है, यह जानना कठिन है। यही इस पुस्तक का एक उद्देश्य है। यह न तो कठिन होना चाहिए और न ही असंभव। तीसरी आंख का खुलना कुछ ऐसा है जिसे करने की क्षमता के साथ सभी मनुष्य पैदा हुए हैं। फिर भी यह अभी भी कई आध्यात्मिक, भावनात्मक और शारीरिक तरीकों से एक चुनौती है। यह एकाग्रता, ध्यान और ध्यान लेता है।
आधुनिक समाज में बहुत से लोग महसूस करते हैं कि उनके पास पहले से ही व्यायाम या ध्यान करने का समय नहीं है। कोई बात नहीं कि हमारे विचार हमेशा चलते रहते हैं और निरंतर प्रतीत होते हैं। जब हम सोते हैं और रातें बेचैन करती हैं तो हम बहुत अधिक सोचते हैं। तीसरी आंख को जगाने की प्रक्रिया को शांत करने और मन को साफ करने के लिए जानबूझकर ध्यान और एकाग्रता की आवश्यकता होती है। कई लोगों के लिए इसे आसानी से करना मुश्किल होता है। कुछ शारीरिक समस्याएं जैसे कि अजीब, अज्ञात अनुभवों और संवेदनाओं का विकास और सिरदर्द कुछ लोगों को इन अभ्यासों को करने या जारी रखने से रोक सकते हैं। कुछ ने यह भी बताया है कि वे कुछ योग्यताओं या घटनाओं के साथ सहज नहीं थे। उदाहरण के लिए, कुछ लोगों ने उन मानसिक क्षमताओं के बारे में बताया है जिनके बारे में उन्हें जानकारी नहीं थी और वे इतनी दृढ़ता से प्राप्त नहीं करना चाहते थे। दूसरों को भंवर के खुलने और यादृच्छिक, अप्रत्याशित समय से गुजरने वाले प्राणियों और संस्थाओं के दर्शन से डर लगता है। हालांकि तीसरी आंख को खोलना डरावना नहीं है और इस पुस्तक में और अन्य जगहों पर वर्णित कुछ सामग्रियों और प्रथाओं का उपयोग करके पहले, दौरान और बाद में खुद को कैसे जमीन पर उतारा और सुरक्षित किया जाए, इस पर बहुत अध्ययन किया जा सकता है। आप किसी ऐसे शिक्षक, गुरु या गुरु को भी खोज सकते हैं जो आपकी सहायता के लिए प्रतिष्ठित और अनुभवी हो, ताकि आपको इन गहन चीज़ों को अपने दम पर न करना पड़े। तीसरी आंख को जगाने से जुड़ी जागरूकता और क्षमताएं अंतहीन हैं और हालांकि यह कुछ स्तरों पर कुछ भावनात्मक परेशानी पैदा कर सकता है, हमें तुरंत सहज होने के लिए समझौता करने की आवश्यकता नहीं है। तीसरा नेत्र बंद करना। यह जानना बहुत मददगार है कि शुरुआत में इसे कैसे किया जाए, लेकिन तीसरी आंख खोले जाने के बाद भी किसी भी समय बहुत अधिक ऊर्जा आ रही हो सकती है और आप अभी तक यह नहीं जान सकते हैं कि इसे धीमा करने या इसे बंद करने के लिए क्या करना है, या यहाँ तक कि अपनी इच्छा पर इसे वापस कैसे खोलना है। आंख खोलने से पहले एक प्रक्रिया का होना महत्वपूर्ण है। किसी भी कारण से तीसरी आंख और इसकी क्षमताओं को बंद करने के लिए हम आपको कुछ तरीकों में से एक में ऐसा करने का सुझाव दे सकते हैं। शिक्षक, गुरु या गुरु व्यक्तिगत रूप से आपकी मदद कर सकते हैं। इस समय आप कई दृश्य और ध्यान कर सकते हैं। यहाँ एक अनुशंसित गतिविधि है जहाँ आप तीसरी आंख को एक बड़े कमल के फूल के रूप में देखने के लिए अपने चेतन और अचेतन का उपयोग करते हैं।
किसी भी स्पिरिट गाइड या फरिश्तों, सकारात्मक संस्थाओं या आरोही प्राणियों को संबोधित करें जो आपको रास्ते में मिले हों या जिन्होंने इस समय आपका मार्गदर्शन किया हो, यदि आपके पास है। यदि नहीं, तो इस उपहार के लिए उन्हें धन्यवाद देने के लिए ब्रह्मांड या अपनी रचना के भगवान को संबोधित करें, लेकिन इस समय आप इसे वापस करना चाहेंगे या इसे अस्थायी रूप से आराम देना चाहेंगे। अब अपना ध्यान और इरादे धीरे से ऐसा करने पर लगाएं। पहले खुद को पीसें और यदि आप चाहें तो क्रिस्टल या तेल का उपयोग करें। भौतिक कमल क्रॉसलेग्ड स्थिति में सहज होकर या लेटकर या किसी अन्य आरामदायक आसन से शुरुआत करें। अपनी आंखें बंद करें और आराम से होने तक धीरे धीरे और गहरी सांस लेना शुरू करें। जैसे ही आप सांस लेते हैं, फूलों की पंखुड़ियां खुलती और बंद होती हैं और उन्हें छोटे और छोटे होते हुए देखें। ये आपके छठे चक्र का प्रतिनिधित्व करेंगे। कल्पना कीजिए कि सूक्ष्म शरीर से निकल रही ऊर्जा आपके शरीर में लौट रही है। विजुअलाइजेशन द्वारा अपनी आभा को वापस अपने भौतिक शरीर के करीब खींचें। सफेद रोशनी से घिरे अपने चारों ओर एक गुलाबी बुलबुले की कल्पना करें। यह बुलबुला आपकी रक्षा करता है और आपको जमीन से जोड़े रखता है, लेकिन पूरी तरह से बंद नहीं। जोर से कहें कि आप उस क्षण लेंस को बंद कर रहे हैं और उस लेंस के माध्यम से प्रवाहित होने वाली सभी ऊर्जा और इंद्रियों को धीमा या बंद कर रहे हैं। जोर से यह भी बताएं कि यदि आप चाहें तो बाद में खोलना चुन सकते हैं। पंखुड़ियों को तब तक छोटा होते देखें जब तक कि वे एक छोटे से केंद्र में गायब न हो जाएं जो एक भंवर की तरह दिखता है जो बंद हो रहा है और लुप्त हो रहा है। कृतज्ञता के संदेश के साथ समाप्त करें और ध्यान से अपने आप को ध्यान से हटाएं और अपनी आंखें खोलें। एक अन्य तकनीक कुंडलिनी ऊर्जा को सात चक्रों के माध्यम से उल्टे पैटर्न में भेजना है। ऊर्जा के प्रवाह को नियंत्रित करने के लिए आप इसे दैनिक आधार पर कर सकते हैं। आध्यात्मिक क्षेत्र और अपनी तीसरी आंख की क्षमताओं के अलावा अपने दैनिक जीवन के अन्य कार्य करें जो जागृत हो गए हैं। आंख खोलकर आप जो करने का इरादा रखते हैं उसके लिए यह उल्टा लग सकता है, लेकिन यह असुविधाजनक होने पर इस नई ऊर्जा को धीमा करने और पुनर्निर्देशित करने में बुद्धिमान और सहायक है। आप छठे चक्र की ऊर्जा के प्रवाह को धीमा करने या रोकने के लिए स्फटिक, पत्थर, अन्य ध्यान और योग का भी उपयोग कर सकते हैं।
एक साधारण एप्सम नमक, सेल्टिक समुद्री नमक या हिमालयन नमक स्नान भी मनोविज्ञान द्वारा सुझाया गया है। अध्याय तीन, तीसरी आंख को जगाना। आपको तेनमु को क्यों खोलना या जगाना चाहिए? विभिन्न धार्मिक या आध्यात्मिक समुदायों में तीसरी आंख के विकास और जागरण से जुड़ी तकनीकें और प्रथाएं हैं। कभी-कभी लक्ष्य केवल व्यक्ति की वर्तमान वास्तविकता को समझना होता है और दूसरों के पास विविध और गहरे आध्यात्मिक लक्ष्य हो सकते हैं, जैसा कि चर्चा की गई है। व्यक्तिगत विकास, उच्च आध्यात्मिक प्राप्ति और हमारे और आसपास की दुनिया से गहरी जुड़ाव के मामले में तीसरी आंख खोलने के लाभों पर पिछले अध्यायों में चर्चा की गई है। पहले के अध्याय ने मानसिक क्षमताओं के विस्तार को भी संबोधित किया, जो इस तीसरी आंख को जगाने और खोलने की क्षमता में एक और परत जोड़ता है। इस दिव्य नेत्र को खोलना अनिवार्य रूप से किसी की दृष्टि को उपयोग के लिए लागू तरीकों और तीसरी आंख के कई उपहारों को साफ कर रहा है। तेनमु को सक्रिय और शुद्ध करने से स्पष्टता, अंतर्ज्ञान, एकाग्रता, नया दृष्टिकोण और अंतर्दृष्टि के साथ-साथ निम्नलिखित कुछ अन्य विशेषताएं और क्षमताएं भी आ सकती हैं। रचनात्मकता और कल्पना शक्ति का विस्तार होता है। ऊर्जा, आभा, क्षेत्र और संभवतः ऊर्जा उपचार करने की क्षमता को देखना और या महसूस करना। अन्य आयामी दुनिया और प्राणियों या विचार रूपों के दर्शन। कभी-कभी चौथे आयाम से भी आवाज़ सुनाई देती है। गहरी नींद और अधिक उज्ज्वल और अक्सर स्पष्ट सपने देखने की क्षमता। सूक्ष्म प्रक्षेपण संभव हो सकता है। हिंदू धर्म के अनुसार तीसरी आंख बंद होने से कई नकारात्मक गुण जैसे अनिर्णय, अनिश्चितता, ईर्ष्या, नकारात्मकता और भ्रम पैदा हो सकते हैं। तीसरी आंख को जगाने के अनुभव। कुछ लोग जो महसूस करते हैं और महसूस करते हैं कि उनकी तीसरी आंख खुल गई है, वे इमेजरी देखेंगे या अन्य सांसारिक प्राणियों को देखेंगे या महसूस करेंगे। वे मानसिक क्षमताओं में तत्काल या धीरे-धीरे वृद्धि होने की भी रिपोर्ट करते हैं। कुछ बेहतर स्वास्थ्य और बेहतर नींद की रिपोर्ट करते हैं। वे दूसरों, प्रकृति और खुद के साथ बेहतर जुड़ाव की व्याख्या करते हैं। कई लोग सार्वभौमिक सत्यों को देखने और महसूस करने की रिपोर्ट करते हैं जो किताबी ज्ञान से परे हैं और सतही दुनियादारी से परे हैं। हम इस पुस्तक के भीतर संभावनाओं पर चर्चा करते हैं। जिन लोगों ने जानबूझकर यह आंख खोली है, वे इन कारणों से ऐसा करते हैं और जब यह उनके सामने प्रकट होता है तो वे चकित रह जाते हैं।
ये कुछ के लिए अजीब और भयावह हो सकते हैं। कई लोग इनका विकास करना और इनके साथ काम करना सीखेंगे और कुछ अपने आप को बंद कर सकते हैं। यह हमारे मन की शक्ति के भीतर अज्ञात क्षेत्र है। यह भी हो सकता है। पहली बार यह महसूस करना मुश्किल है कि आपके जीवन में हर चीज का दृष्टा एक ऐसे लेंस के माध्यम से होता है जो आध्यात्मिक है, न कि वैज्ञानिक रूप से वर्णित तंत्र हम सभी को ग्रेड स्कूल में पढ़ाया जाता है। तीसरी आंख को शुद्ध करना और जगाना। खराब आहार, विषाक्त पदार्थों के संपर्क में आने, तनाव और आधुनिक जीवन शैली विकल्पों के माध्यम से यह सोचा गया है कि पीनियल ग्रंथि कठोर हो जाती है, शांत हो जाती है और बंद हो जाती है। हम यहाँ आपकी पीनियल ग्रंथि को डिटॉक्सिफाई करने और इसे सक्रिय करने के कुछ तरीके बताएंगे ताकि आप वास्तविकता की एक पूरी नई धारणा और समझ तक पहुँच सकें। तीसरी आंख को सक्रिय करने के लिए खुद को तैयार करने के लिए आपको अपने आंतरिक और बाहरी वातावरण, अपने शरीर और अपने आध्यात्मिक मन को नियंत्रित करना होगा। पहले हम भौतिक शरीर पर ध्यान केंद्रित करेंगे। हम जो ग्रहण करते हैं उसका आध्यात्मिक रूप से प्रगति करने की हमारी क्षमता से गहरा संबंध होता है। विशेष रूप से जब हम तीसरी आंख के खुलने की तैयारी करते हैं तो हम अपनी यात्रा में आगे बढ़ने के लिए दृष्टि और शरीर की कार्यप्रणाली की स्पष्टता बनाए रखना चाहते हैं। यदि रुकावटें हैं तो यात्रा अधिक कठिन होगी और विशेष चुनौतियां पेश करेंगी। आहार और पर्यावरण के साथ साथ मानसिक और आध्यात्मिक गैरुपयोग के कारण पीनियल ग्रंथि को आधुनिक समाज में अधिकांश लोगों में क्षीण, सिकुड़ा हुआ और अपनी पूरी क्षमता से काम नहीं करने के लिए कहा जाता है। शुरू करने के लिए हमें विषहरण की प्रक्रिया शुरू करनी चाहिए। जिन रसायनों के समूह से हम सबसे पहले संबंधित हैं, वे हैलाइड्स नामक समूह के अंतर्गत आते हैं। इनमें फ्लोराइड्स, ब्रोमाइड्स और क्लोरीन भी शामिल है। फ्लोराइड्स जहां पश्चिमी दुनिया के अधिकांश भागों में हमारे पानी की आपूर्ति में मौजूद है, वे हमारे खाद्य पदार्थों में भी मौजूद होते हैं जो फ्लोराइड युक्त पानी में उगाए जाते हैं या तैयार किए जाते हैं, और वे हमारे टूथपेस्ट और माउथ वॉश में होते हैं।
हम उनमें तैरते और नहाते हैं। फ्लोराइड पीनियल ग्रंथि के कैल्सिफिकेशन में एक मुख्य अपराधी है, क्योंकि यह मस्तिष्क में और विशेष रूप से पीनियल ग्रंथि में जमा हो जाएगा। हमारे जीवन से इन रसायनों को खत्म करने के लिए प्रयास करना पड़ता है, लेकिन हमारे खाने, पीने और नहाने या तैरने की आदतों को बदलने के लिए ध्यान और काम करना पड़ता है। फिर भी इसे बदलना चाहिए और यदि आप पीनियल ग्रंथि को डिटॉक्सिफाई और साफ करना चाहते हैं तो इन रसायनों से बचना चाहिए। केवल ध्यान और अन्य अभ्यास ही मददगार होंगे, लेकिन अगर ग्रंथि ही कार्य नहीं कर सकती है क्योंकि यह शांत हो गई है और कमज़ोर हो गई है, तो तीसरी आंख को जगाने के लिए बहुत कुछ करना बेहद मुश्किल होगा। परिवर्तन करने के कुछ तरीके हैं जिन पर आप शोध कर सकते हैं, जिनमें शामिल हो सकते हैं कि अपने पीने के पानी को कैसे स्विच करें, अपने पीने और नहाने के पानी को फिल्टर करने के तरीके, क्लोरीनयुक्त पूल से कैसे बचें और अन्य तरीकों को सीमित करने के लिए जो आपके शरीर के संपर्क में आते हैं इन तीन हानिकारक रसायनों के लिए। पारा एक और तत्व है जिससे बचना चाहिए। यदि यह एक विकल्प है तो डेंटल फिलिंग को भी हटाया और बदला जा सकता है। कैल्शियम कई रूप लेता है। सबसे आम प्रकार जिसका हम सामना कर रहे हैं वह आहार कैल्शियम है। कोई भी कैल्शियम जो हमारे नियमित प्राकृतिक संपूर्ण भोजन से अधिक और अधिक मात्रा में ग्रहण किया जाता है वह अत्यधिक होता है और शरीर इसे संग्रहित करेगा। विडंबना यह है कि इसे वहीं से लीच किया जाएगा जहां हमें इसकी सबसे ज्यादा ज़रूरत है। यह हड्डियों को सख्त करने की क्षमता को प्रभावित करता है, लेकिन उन अंगों के कैल्सिफिकेशन को भी प्रभावित करता है जिन्हें हम कैल्सिफाइड नहीं करना चाहते, जैसे कि पीनियल ग्रंथि। पश्चिमी दुनिया में हमारे पास सबसे अधिक डेयरी खपत है, लेकिन हड्डियों के नुकसान और गठिया की उच्चतम दर भी है। यदि पैरों और कलाई के साथ ऐसा ही होता है तो कल्पना करें कि पीनियल ग्रंथि नामक छोटी, अत्यंत संवेदनशील और महत्वपूर्ण विशेषता क्या है। हम उन खाद्य पदार्थों के बारे में बात करेंगे जिन्हें खाया जाना चाहिए और पूरक जिन्हें बाद में ग्रहण किया जाना चाहिए, लेकिन यहाँ हम कम से कम यह उल्लेख करेंगे कि जिन खाद्य पदार्थों को बाद में कीटनाशकों के साथ उगाया जाता है या लगाया जाता है, वे भी पीनियल ग्रंथि के लिए विषाक्त होते हैं। अन्य शुद्धिकरण तकनीकों में क्रिस्टल और मैग्नेट का उपयोग शामिल हो सकता है। स्फटिकों की अधिक व्यापक व्याख्या और तीसरी आंख को जगाने में उनके उपयोग का अनुसरण किया जाएगा। कैल्सिफिकेशन को हटाकर तीसरी आंख को साफ करने के लिए एक चुंबक का भी उपयोग किया जा सकता है।
आप जहां तीसरी आंख स्थित है, वहां एक चिपकने वाला चुंबक रखकर कोशिश कर सकते हैं। पीनियल ग्रंथि को उत्तेजित करने के लिए इसे पूरे दिन में कई बार करें। इस अभ्यास का उपयोग पीनियल ग्रंथि को डीकैल्सिफाई करने के लिए किया जा सकता है। यह पृथ्वी के भूचुंबकीय क्षेत्र गुणों का भी अनुकरण करता है और पीनियल ग्रंथि को उत्तेजित करने पर भी इसका प्रभाव पड़ता है। अन्य गतिविधियां जो तीसरी आंख को जगाने की तकनीक भी हैं, तैयारी में भी की जा सकती हैं। साथ ही जब तक आप चाहें तब तक तीसरी आंख की जागरूकता बनाए रखने के लिए भी की जा सकती हैं। इसमें शामिल है योग, ध्यान, जाप। तीसरे नेत्र को खोलने में शामिल अन्य कारकों का किसी के पर्यावरण से लेना देना है। आपको शांत और आरामदेह वातावरण में तैयारी के साथ साथ किसी भी जागृति गतिविधियों का अभ्यास करना चाहिए। आप भी कोई रुकावट नहीं चाहेंगे, इसलिए सुनिश्चित करें कि आप परेशान नहीं होंगे या आपकी एकाग्रता और मानसिक स्पष्टता बाधित नहीं होगी। इलेक्ट्रॉनिक्स को अपनी दृष्टि और संपर्क से हटा दें। यदि आप इलेक्ट्रॉनिक्स से पूरी तरह मुक्त कमरे में हो सकते हैं तो यह बहुत बेहतर है। ये उपकरण नीले प्रकाश का उत्सर्जन करते हैं जो आपके मेलाटोनिन और सेरोटोनिन, एक आनंद और विश्राम रसायन, के स्तर को प्रभावित करता है और पीनियल ग्रंथि को प्रभावित करता है। वे विद्युत चुंबकीय आवृत्तियां भी उत्पन्न करते हैं जो विघटनकारी भी होती हैं। आंशिक अंधकार पैदा करने के लिए खिड़कियां, पर्दे, अंधा और दरवाजे बंद करें। यदि आप कुछ गतिविधियों के लिए पूर्ण अंधकार में हो सकते हैं तो यह भी बहुत मददगार है। यदि बहुत हल्का प्रकाश है तो आप लोगों के प्रभामंडल को संसाधित करना शुरू कर सकते हैं। कुछ अन्य ऊर्जा और आध्यात्मिक प्राणियों को भी देखना शुरू कर सकते हैं। कुछ लोग इन चीज़ों को पूर्ण अंधकार में देख सकते हैं। पीनियल ग्रंथि को उत्तेजित करने से इसके जागरण को तैयार करने में मदद मिलती है और इसे डीकैल्सिफाई करने में भी मदद मिलती है। कल्पना कीजिए कि एक पेड़ हवा में हिल रहा है ताकि उसकी शाखाओं पर भारी पड़ने वाली बर्फ को छोड़ा जा सके। कल्पना करें कि पीनियल ग्रंथि अपने स्वयं के बंधनों को मुक्त करने के लिए धीरे से हिलाई जा रही है। स्वच्छ हवा में सांस लेना भी महत्वपूर्ण है, या तो प्रकृति में रहकर या अंधेरा होने पर एक बंद स्क्रीन वाले क्षेत्र में। आप अपने घर की हवा को फिल्टर से भी शुद्ध कर सकते हैं।
टेक्निक्स। ये तकनीकें कुछ अधिक सामान्य हैं जो आपको तीसरी आंख या अजना चक्र के उद्घाटन को बढ़ावा देने के लिए मिलेंगी। वे बाहरी दुनिया से हमारे तीसरे आयामी स्वयं से होने के उच्च क्षेत्रों पर ध्यान केंद्रित करने में मदद करने के सरल तरीके हैं। यह हमें तीसरी आंख के साथ काम करने और उसे जगाने के लिए ग्रहणशील होने की अनुमति देता है। अब जबकि हम कार्य करने की तैयारी कर रहे हैं, तो हमें स्वयं को अपने उद्देश्य की याद दिलानी चाहिए। त्राटक तकनीक यह एक ध्यान तकनीक है जिसका उपयोग तीसरी आंख के बारे में जागरूकता पैदा करने और इसे जगाने के लिए किया जाता है। यह कुंडलिनी ऊर्जा पर आधारित तीसरा नेत्र ध्यान है जिसकी चर्चा हम पहले कर चुके हैं। ध्यान की तत्काल अवस्था में चेतना के इस छठे केंद्र के आसपास शामिल होता है और इसे भौतिक और आध्यात्मिक अर्थों में उत्तेजित करता है। हमने प्राण या ऊर्जा के प्रवाह और कुंडलिनी ऊर्जा के रूप में सात चक्रों के माध्यम से ऊपर की ओर बढ़ने के बारे में चर्चा की है। कुंडलिनी के मार्ग में छठा चक्र है। इस त्राटक या छठे चक्र ध्यान में हम तीसरी आंख पर ध्यान केंद्रित करने के लिए उपयोग करेंगे। तीसरी आंख के लेंस का मेकअप और जहां यह आध्यात्मिक रूप से स्थित है, आंशिक रूप से हम अपनी आंतरिक आंख से धारणा विकसित कर सकते हैं। ध्यान करते समय हमारी आभा में तीसरी आंख का लेंस बिंदु केंद्र बिंदु होता है। यह तकनीक मस्तिष्क को एक गहरी चेतना में भी डालती है जो ध्यान में होती है और नींद में, सोने और जागने से पहले और बाद में अर्ध जागृत अवस्थाओं में विशद छवियों में। यह अभ्यास अंतर्ज्ञान और आंतरिक मार्गदर्शन विकसित करने में भी मदद करता है। इसे सही तरीके से करने के लिए आपको अपनी आंखें बंद कर लेनी चाहिए और आराम से और सीधे होकर बैठ जाना चाहिए। यदि आप सक्षम हैं तो बेहतर है कि आप उस स्थिति में बैठें जिसे कमल मुद्रा के रूप में जाना जाता है, सीधा और पालथी मारकर। सांस लेते हुए अपनी आंखों को आराम देना शुरू करें और जब आपकी आंखें अभी भी बंद हो तो उन्हें ऊपर की ओर घुमाएं ताकि आप अपनी खुद की तीसरी आंख को अंदर से देख सकें। ध्यान केंद्रित करने और इस स्थिति को बनाए रखने के लिए एक सौ से पीछे की ओर गिनने का प्रयास करें। इसे तब करें जब आप कम से कम पाँच सांसों के लिए धीरे धीरे और गहरी सांस अंदर और बाहर कर रहे हों। जब आप कर ले तो आप इसे केवल देखने और विचारों को अपने दिमाग और आंखों से गुजरने देने के लिए खींच सकते हैं।
फिर भी अपनी सांस के साथ-साथ आंखों पर भी ध्यान दें। आप महसूस करेंगे कि आपके द्वारा ली जाने वाली प्रत्येक सांस के साथ एक ऊर्जा ऊपर की ओर प्रवाहित हो रही है। ऐसा पंद्रह मिनट तक करें। आप यह भी पाएंगे कि आपकी आंखें अजीब तरह से शांत, तनावमुक्त महसूस कर सकती हैं और आप शायद इस स्थिति को सहजता से बनाए रखने में सक्षम हैं। सुनिश्चित करें कि आपकी सांसें धीमी और कोमल हैं और आप उन्हें रोक नहीं रहे हैं। आप अभी भी शांत, जागरूक लेकिन तनावमुक्त महसूस कर सकते हैं और आपका तीसरा नेत्र क्षेत्र गर्म महसूस कर सकता है। कुछ कहते हैं कि वे अपने विचारों को देखते हैं और महसूस करते हैं कि अब वे जानते हैं कि वे कहाँ से आए थे और उनकी आंखें वह देखती हैं जो वे देखते हैं। इस समय के बाद जब आप अभी भी धीमी और स्थिर सांस ले रहे हों, इस इरादे से अपनी आंखों और दिमाग को आराम दें कि आप इस ध्यान को जाने देने के लिए तैयार हैं। अपने ध्यान को अपनी पहली आंखों की ओर ले जाने दे और ध्यान को तीसरी आंख से निकलने दे। फिर आंखें खोलो। योग। योग व्यक्ति के सभी अंगों को कई तरह से एक साथ लाता है। योग शरीर की ऊर्जा को उलट देता है और जागरूकता बढ़ाने में मदद करने के लिए इसे वापस अंदर लाता है। शिव योग पीनियल ग्रंथि पर ध्यान केंद्रित करता है और तीसरी आंख को जगाता है। हालांकि योग कई प्रकार के होते हैं और कुछ में साझा दर्शन और मुद्राएं होती हैं। नीचे सैकड़ों आसनों में से कुछ ऐसे हैं जो तीसरी आंख को जगाने में भी बहुत सहायक है। सर्वोत्तम परिणामों के लिए आपको एक शिक्षक के साथ इनका अध्ययन करना चाहिए, लेकिन आप शोध कर सकते हैं या वीडियो देख सकते हैं और उन्हें इस पुस्तक के अन्य भागों के संयोजन में आजमा सकते हैं। बालासन या बच्चे की मुद्रा, जानु शीर्षासन या सिर से घुटने तक की मुद्रा, मकरासन या डॉल्फिन मुद्रा। अधिक उन्नत योग पदों में से कुछ है। गरुड़ासन या ईगल पोज, हाथों के बल, योग निद्रा, ईथर के तेल। इनमें पौधों और जड़ी बूटियों का सार होता है। चूंकि वे जीवित चीजों से हैं, उनके पास कंपन और ऊर्जा भी है और साथ ही कई उपचार क्षमताएं भी हैं।
तीसरी आंख के जागरण के लिए उनका उपयोग तीसरी आंख को उत्तेजित करना, किसी भी रुकावट को दूर करना और ऊर्जा के प्रवाह को बनाए रखना है। ऐसे कई हैं जिनका उपयोग किया जा सकता है, लेकिन कुछ सबसे अधिक उपयोग किए जाने वाले और कई देशों में उपलब्ध हैं। बे लॉरेल आवश्यक तेल मानसिक क्षमताओं को सुगम बनाता है और बढ़ाता है, मस्तिष्क को उत्तेजित करता है, बाएं तर्कसंगत मस्तिष्क, दाएं रचनात्मक मस्तिष्क, तुल्यकालन जागरूकता। कहा जाता है कि गाजर के बीज शारीरिक और आध्यात्मिक रूप से दृष्टि को ठीक करते हैं और दृष्टि की स्पष्टता की अनुमति देते हैं। यह ईथरिक और भौतिक दोनों तरह के शरीरों को भी संतुलित करता है और इस तरह से तीसरे नेत्र के काम के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। कैमोमाइल विचारों और प्रतिमानों की निष्पक्ष जांच करने में मदद करता है और उन लोगों को पहचानता है जो हमारी सेवा नहीं करते हैं। क्लेरी सेज हल्के और गंभीर से लेकर मस्तिष्क की दृष्टि और विकारों में भी मदद करता है। चमेली गहरे दर्द और भावनात्मक मुद्दों में मदद करती है। यह कनेक्शन और अंतर्ज्ञान को सुविधाजनक बनाने में भी मदद करता है। चमेली शारीरिक इंद्रियों को ऊंचा करती है। मेलिसा चौथे चक्र को खोलने में मदद करती है, आपको उच्च लोकों और उच्च ऊर्जा तक ले जाती है और पीनियल को सक्रिय करती है। पालो सैंटो शुद्धि में सहायता करता है और यह आधार बनाता है, आध्यात्मिक जागरूकता की सुविधा देता है और अन्य क्षेत्रों को समझने की क्षमता को बढ़ाता है। गुलाब शांत और आराम करता है। यह अंजा चक्र के खुलने का भी प्रतीक है। विडंबना यह है कि इसमें सभी आवश्यक तेलों का उच्चतम कंपन होता है, जो एक विरोधाभासी लगता है। तीसरी आंख को जगाने के अभ्यास से हम मन को आराम और शांत कर रहे हैं, लेकिन हम जिसमें रहते हैं उससे उच्च कंपन आयामों तक पहुंच रहे हैं। यह वास्तव में इस शांत और फिर भी आध्यात्मिक रूप से अत्यधिक ऊर्जावान तेल से सहायता प्राप्त करने के लिए काफी उपयुक्त है। कुछ अन्य जो उपयोगी भी हैं और इन प्राथमिक और सर्वोत्कृष्ट तीसरे नेत्र चक्र के पूरक हो सकते हैं, नीचे हैं। आप थोड़ा शोध कर सकते हैं और देख सकते हैं कि कौन से गुण आपकी आवश्यकताओं के अनुरूप हैं और शुरू करने के लिए कुछ का चयन करें। आपको यह भी सीखना चाहिए कि तेलों का सही तरीके से उपयोग कैसे करें और उनकी क्षमताओं को कम न समझें। कुछ को लगाया जा सकता है, कुछ केवल खुशबूदार होते हैं। निगले जाने पर कुछ विषाक्त हो सकते हैं। सभी एक जैसे नहीं बने हैं और उनमें से प्रत्येक के अपने गुण हैं।
इन बहुत ही गुणकारी तेलों के साथ काम करने से पहले कुछ होमवर्क अवश्य करें। उनका सम्मान किया जाना चाहिए। एंजेलिका रूट, सरो, एल्मी, लोहबान, हेलिक्राइजम, जुनिपर, कुठरा, सुगंधरा, रोजमेरी, चंदन, वेटिवर, क्रिस्टल। तीसरी आंख को जगाने के लिए आमतौर पर इस्तेमाल किए जाने वाले कुछ क्रिस्टल नीचे सूचीबद्ध हैं। अन्य उपयुक्त क्रिस्टल भी बैंगनी, बैंगनी या इंडिगो या नीले रंग की सीमा में हो सकते हैं। जैसा कि पहले उल्लेख किया गया है, अंजा चक्र से संबंधित रंग बैंगनी बैंगनी है। उपयोग करने के लिए कुछ बहुत अच्छे क्रिस्टल हैं। बिल्लौर, अजुराइट सन, ब्लू एवेंट्यूरिन, नीला tourmaline, dumortierite, fluorite, lapis lazuli, shungite, sugilite, quartz. पत्थरों को अकेले, एक साथ, पैटर्न में या शरीर पर या उसके आसपास पहना जा सकता है। उन स्फटिकों पर कुछ शोध करें जो सहज रूप से आपकी रुचि को महसूस करते हैं और वहां से शुरू करें। आप क्रिस्टल और पत्थरों को बेचने वाले स्टोर में भी जा सकते हैं और उन्हें उठाकर देख सकते हैं कि कौन सा सही लगता है। कभी-कभी क्रिस्टल की कंपन आवृत्ति आपको अलग महसूस होगी और आप इसकी ऊर्जा के प्रति आकर्षित होंगे। तेलों की तरह ही हर पत्थर के अपने गुण होते हैं। आप अपने शोध का उपयोग उन गुणों का चयन करने के लिए कर सकते हैं जिन्हें आप चाहते हैं और अन्य क्रिस्टल के बारे में जानने के लिए जिन्हें आप खोजना चाहते हैं। इसके अलावा आप कई चीज़ों पर शोध कर सकते हैं जो आप क्रिस्टल के साथ कर सकते हैं, उन्हें कहाँ रखना है, उन्हें कैसे संरेखित करना है, उन्हें कैसे साफ करना है और बहुत कुछ। उन्हें पहनो, उनके पास सो। क्रिस्टल का उपयोग करने के आदी होने के लिए उपयोग की जाने वाली एक सरल तकनीक यह है कि जब आप ध्यान का अभ्यास कर रहे हों तो उन्हें अपने शरीर पर रखें। धीरे धीरे और शांति से सांस लेते हुए लेट जाएं और एक को अंजा चक्र क्षेत्र पर रखें। इसे आप मेडिटेशन के साथ भी जोड़ सकते हैं। यदि आप इन्हें दिन में कुछ बार कर सकते हैं और वे जागरण में मदद करेंगे। विभिन्न क्रिस्टल में विभिन्न गुण होते हैं।
उदाहरण के लिए, नीलम अंतर्ज्ञान को बढ़ाता है, लापीस लाजुली कनेक्शन और उच्च जागरूकता की सुविधा प्रदान करता है। ध्यान के साथ इसका अभ्यास करना बहुत अच्छा है। कुछ ऐसे क्रिस्टल हैं जो ऊपर सूचीबद्ध लोगों के अलावा पीनियल ग्रंथि को उत्तेजित और शुद्ध करने के लिए लाभकारी होते हैं। इसमें शामिल है angelite, axinite, celestite, chiastolite, labradorite, laser quartz, moonstone, phenacite, pietersite, rhodonite, नीलम बैंगनी, टूमलाइन बैंगनी बैंगनी, सोडालाइट। आप विशेष रूप से इन विशेष क्रिस्टलों में से एक का उपयोग करके पीनियल ग्रंथि को लक्षित कर सकते हैं, एक पत्थर के रूप में या एक क्रिस्टल की छड़ी की नोक के रूप में, जिसे आप वहां भी खरीद सकते हैं जहां आप अधिकांश क्रिस्टल खरीदते हैं। यह व्यायाम बाहर धूप में किया जा सकता है। क्रिस्टल सूर्य की ब्रह्मांडीय किरणों को इकट्ठा करते हैं और उन्हें केंद्रित करते हैं और उन्हें भौह चक्र में प्रवाहित करते हैं। तीसरी आंख के बारे में जागरूकता पर ध्यान केंद्रित करते हुए एक साधारण ध्यान करें। ऐसा हर दिन लगभग पाँच से पंद्रह मिनट या उससे अधिक समय तक करें। ओपन पोर्टल तकनीक। तीसरी आंख अंजा चक्र का एक हिस्सा है, जैसा कि आप अब जानते हैं। जैसा कि हमने चर्चा की, तीसरी आंख के लिए लेंस छठे चक्र पर प्रभामंडल का हिस्सा है। यह छठा ऊर्जा बिंदु या पहिया या वलय है, क्योंकि इसे मूल चक्र से ऊपर जाने पर भी संदर्भित किया जाता है। चक्रों को ऊर्जा का भंवर भी माना जा सकता है, क्योंकि वे प्रत्येक चक्र बिंदु पर घूमते हैं। इसके लेंस के माध्यम से तीसरी आंख खोलने के लिए हमें छठा चक्र पोर्टल खोलना होगा। एक अंधेरे क्षेत्र में शुरू करना, आराम से बैठना या लेटना और बिना किसी रुकावट के आप अपना ध्यान शुरू कर सकते हैं, जैसा कि हमने वर्णन किया है। जैसे ही आप अपनी तीसरी आंख पर ध्यान केंद्रित करते हैं, आप लेंस के खुलने और इस त्रिआयामी दुनिया और एक चौथायामी दुनिया के बीच एक पोर्टल के निर्माण की कल्पना करेंगे। यह पोर्टल आपको वह दृष्टि और दृष्टि प्रदान करेगा जिसकी आवश्यकता आपकी आंखें खोलने के लिए होगी। यह आपको अपने गहरे मन को सूक्ष्म शरीरों, विचार रूपों और ऊर्जा और प्रकाश प्राणियों को खोलने की दृष्टि भी देता है जो इस दूसरी तरफ हो सकते हैं।
ऐसा करते समय आप अपने विचारों और दृष्टियों को एक नई वास्तविकता और दुनिया के लिए एक अलग परत की दृष्टि के लिए खोल रहे होंगे। तीसरी आंख खोलने की अन्य तकनीकें। चिल्लाना। स्क्रीन के रूप में जानी जाने वाली प्राचीन तकनीक का अभ्यास करने के लिए आप अनिवार्य रूप से घूरकर अपनी दृष्टि को स्थिर करेंगे और थोड़ी देर के लिए एक स्थान पर ध्यान केंद्रित करेंगे, जो उदाहरण के उपयोग के लिए यहाँ एक पत्थर होगा। कुछ लोग शीशे का इस्तेमाल करते हैं जिस पर वे चिल्लाते हैं। अन्य लोग अभी भी पानी, अग्नि टकटकी या इसी तरह के उद्देश्यों के लिए मोमबत्तियों का उपयोग करेंगे। आप आराम करने और अपने दिमाग को साफ करने की कोशिश करके शुरुआत करेंगे। अपनी आंखें बंद करें और जब आप तैयार हो तब उन्हें खोलें ताकि आप पत्थर को देखना शुरू कर सकें। जैसा कि आप पत्थर में टकटकी लगाते हैं, आप ज़रूरत पड़ने पर वस्तु को धुंधला या फीका पड़ने देंगे ताकि रोते हुए पत्थर पर छवियां दिखाई देने लगे। आपको पत्थर पर दृष्टि मिल सकती है। इसके लिए पॉलिश किए गए गुलाबी क्वार्ट्ज, जो अर्धपारभासी है, जैसे पत्थर हैं और जिन्हें आप स्क्रीन के लिए खरीद सकते हैं। डरावने पत्थरों की एक चिकनी या कभी-कभी एक सपाट सतह भी होगी जिसका उपयोग आप इस उद्देश्य के लिए कर सकते हैं।